Hi twelvies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपने Accounts के इंपॉर्टेंट टॉपिक देखने वाले हैं जिसके आने के चांसेस 100% लग रहे हैं हम लोगों को। सो, आप लोगों को उसे अपनी मस्ट टू डू लिस्ट में रखकर उनकी प्रैक्टिस करनी है। तो आज गाइस आप लोगों को पता है कि Accounts में आप लोगों के पास तीन बुक्स है, सभी को पता है आज की डेट में, है ना। अब उसमें आज जो मैं जिस बुक की बात कर रही हूँ उसका नाम है partnership. Partnership में हम सबको ऐसा लग रहा है काफ़ी सारा कोर्स है गाइस। Partnership में आपके टोटल चार चैप्टर आ रहे हैं, जबकि आपके रेशोज में कम है, रेशो ही एक लेंदी चैप्टर है एनालिसिस बुक से, कंपनीज में शेयर कैपिटल लेंदी चैप्टर है, लेकिन हमें ऐसा लग रहा है कि partnership में काफ़ी सारी चीज़ें आ रही है, जिसमें partnership में पहला जो चैप्टर आपका आ रहा है वो कौन सा है गाइस, फंडामेंटल, राइट। फंडामेंटल के साथ दूसरा चैप्टर जो आ रहा है वो है गुडविल। तीसरा चैप्टर क्या है, change in PSR, profit sharing ratio. Fourth है हमारा गाइस एडमिशन, राइट। ये चार चैप्टर है। अब मैं आपको एक चीज बता दूं गाइस, एडमिशन जो भी इस साल फर्स्ट टर्म कर रहे हैं गाइस, आप लोगों को एडमिशन का मतलब 80% सारी चीजें कट रखी है, एडमिशन सिर्फ 20% आ रहा है आप लोगों के कोर्स में। एक्चुअल जो एडमिशन के केसेस से कैपिटल एडजस्टमेंट के कट चुका है, बैलेंस शीट कट चुकी है, तो आपको एडमिशन बिल्कुल इतना सा वो पार्ट दे रहे हैं आपको एडमिशन का। सो uh, कोर्स जो ज़्यादा आपको लग रहा है वो फंडामेंटल है, जिसमें काफ़ी सारे टॉपिक्स है जो आपको uh, करने हैं, समझने हैं। तो अब मैं जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है ना गाइस, जो आपको नहीं छोड़ने बिल्कुल भी किसी भी हालत में, वो बताऊंगी। तो सबसे पहले फंडामेंटल चैप्टर अगर मैं पकड़ूँ तो गाइस इसमें एक चीज़ है, दैट इज partnership एक्ट 1932 कहाँ अप्लाई होता है, जब हमारी डीड नहीं होती, यानी कि partnership डीड आप सबको पता है ना, हम लोग जो एग्रीमेंट करते हैं उसे डीड कहते हैं। अब जब वो नहीं होता तो एक्ट अप्लाई हो जाता है 1932। तो इसमें जो बातें कही गई है कि प्रॉफिट एंड लॉस इक्वल बांटा जाएगा, अगर आपने कोई एग्रीमेंट नहीं बनाया है तो भाई आप इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं दे सकते, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग चार्ज नहीं कर सकते, यस, लेकिन इंटरेस्ट ऑन लोन जो होता है गाइस वो सिर्फ 6% पर एनम से दिया जाता है। तो ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, इसे आपको समझना है, इस पर सेपरेट वीडियो बन रखी है गाइस, ज़रूर देखना, इसकी कंसेप्ट क्लैरिटी रखना क्योंकि इस पर केस स्टडी आएगी आएगी। सेकेंड जो इस चैप्टर से गाइस टॉपिक है उसका नाम है interest on drawing. <coughs> Interest on drawing में आपको ड्राइंग कैलकुलेशन आ सकता है, अमाउंट ऑफ ड्राइंग कैलकुलेट करना आ सकता है। सो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है गाइस। थर्ड जो इसमें से है guys topic that is appropriate, जो profit and loss appropriation account में कौन सी चीज़ें, सिर्फ पांच चीज़ें आती है गाइस। अगर आपने मेरी वीडियो एप्रोप्रिएशन की देखी है तो बहुत आसान है उसको समझना। यहाँ पे हम इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग दिखाते हैं, प्रॉफिट तो हम प्रॉफिट एंड लॉस से ट्रांसफर कर ही देते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पर बहुत कम चीज़ें आती है, interest on capital, salary, commission and reserve.
तो ये ज़रूर एक बार देख लेना। बाकी इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग मस्ट है, करना ही करना है, ये ज़रूरी करना है। इसके अलावा गाइस एक पास्ट एडजस्टमेंट, पास्ट एडजस्टमेंट में जैसे ten percent interest on drawing देना था, नाइन करा, या हमने इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नाइन देना था, टेन करा, तो इसके कंसेप्ट को ज़रूर से समझना। वीडियो बन रखी है सेपरेट गाइस और बहुत आसान कंसेप्ट है, उसे ज़रूर करना क्योंकि ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक में है, ठीक है। इसके बाद गाइस गुडविल में अगर मैं बात करूँ एवरेज प्रॉफिट निकालना या फिर सुपर प्रॉफिट और इसी का कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर प्रॉफिट, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर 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 करना है। इसके बाद है गाइस चेंज इन पीएसआर, जो कि आप अपने में ही एक छोटा सा सिमटा हुआ चैप्टर है, इनमें कुछ है नहीं ज़्यादा कुछ करने के लिए। इसमें सिर्फ आपको क्या करना है, सेक्रीफाइसिंग रेशो आप सबको पता है ओल्ड माइनस न्यू होता है, लेकिन रिजर्व का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो कर लेना। रिजर्व डिस्ट्रीब्यूशन गाइस दो तरीके से होता है, या तो वो सारा आपस में बांट देते हैं या फिर आने वाले समय के लिए रखते हैं। रखते हैं तो सेक्रीफाइसिंग रेशो में बंटता है, लेकिन अगर आपस में सारा बांट देते हैं तो सारे पार्टनर्स ओल्ड पीएसआर में उसे बांटते हैं। तो उसमें सिर्फ एक ही टॉपिक है जो मेन है, इंपॉर्टेंट है। एडमिशन की अगर मैं बात करूँ गाइस, जो वो है important topic under valuation and over valuation, यानी कि आपके कोई भी एसेट की वैल्यू आपको दे रखी होगी सिक्सटी थाउजेंड, सेवेंटी थाउजेंड और वो आपको बोल देंगे ये अंडर वैल्यूड है बाय ट्वेंटी परसेंट से, या ओवर वैल्यूड दे रखी है, तो आपको एक्चुअल वैल्यू निकालनी है, तो वो आपको आना चाहिए गाइज। ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हमें नज़र आया है। इसके अलावा गाइज इसमें जो आ, आपका इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व जो है या वर्कमैन कंपेंसेशन रिजर्व जो है वो ज़रूर करना है। उसका कंसेप्ट भी आ सकता है कि रिवैल्यूएशन में उसकी पोस्टिंग कैसे की जाती है या किसी एसेट को रिवैल्यूएशन अकाउंट में कैसे दिखाया जाता है, तो वो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है इसका। बाकी इन चारों चैप्टर्स में गाइस एक जो कॉमन चीज़ है वो है एंट्रीज पास करना। तो वो लोग आपसे ये उम्मीद करेंगे एग्जामिनर्स कि आपको एंट्रीज पास करनी आती है, तो वो एंट्रीज के आपको एमसीक्यूज ज़रूर देंगे, चार ऑप्शन एंट्रीज के। तो एंट्रीज आपको अगर आपका प्रैक्टिकल कंसेप्ट अच्छा मजबूत है तो आप एंट्रीज खुद ब खुद कर सकते हो। सो एंट्रीज को लेकर इतनी ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी कि भैया एंट्रीज हम लर्न करें, कभी भी एंट्रीज लर्न नहीं करी जाती है, हमेशा कंसेप्ट को समझा जाता है, एंट्रीज अपने आप करते हैं हम लोग, तो उस चीज़ को लेकर टेंशन नहीं लेनी, कंसेप्ट में अच्छी अपनी क्लैरिटी रखो, एंट्रीज अपने आप हो जाएगी। और ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है गाइज, इसको बिल्कुल नहीं छोड़ना, इन पर फोकस करना। इसके अलावा जितनी भी चीज़ें उनकी प्रैक्टिस ज़रूर करनी है, लेकिन ये येस इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में है, इनको और अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करना है कि इनसे रिलेटेड जो क्वेश्चंस आपको मिले कहीं से भी मिले प्रैक्टिस करो, नहीं होते तो मेरे साथ शेयर करो इंस्टाग्राम पर। और कोई भी गाइज डाउट हो तो आप मेरे से इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो, आईडी है Tabita Massey. Thank you.